नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NewsroomPost में। मैं आपके साथ कुणाल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने पूर्वोत्तर दौरे के दूसरे दिन arunachal pradesh पहुंचे थे। यहां उन्होंने हजारों करोड़ की परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया और इनमें सबसे खास सामरिक रूप से महत्वपूर्ण और दुनिया के सबसे ऊंचाई पर बने सबसे लंबी सुरंग sela pass रही। बता दें, सुरंग का निर्माण 825 करोड़ रुपए में हुआ है, जो tezpur और tawang को जोड़ने वाली सड़क पर पश्चिम कामेंग जिले में 13,700 फीट की ऊंचाई पर है। इसकी आधारशिला प्रधानमंत्री मोदी ने फरवरी 2019 में रखी थी और आज इसे देश को समर्पित कर दिया गया है। सेला सुरंग भारत की सबसे ऊंची पहाड़ी सुरंग सड़क है, जो भारतीय सेना को arunachal pradesh में दोनों देशों के बीच विवादित सीमा तक हर मौसम में संपर्क बनाए रखने में मदद करेगी। इस सुरंग के प्रोजेक्ट को अंजाम सीमा सड़क संगठन यानी BRO ने दिया है, जिसमें दो सुरंगें और एक लिंक रोड शामिल है। सुरंग एक की बात करें तो ये 980 मीटर लंबी सिंगल ट्यूब होगी। वहीं सुरंग टू 1555 मीटर की होगी, जिसमें यातायात और एक आपातकालीन सेवाओं के लिए एक बायलेन ट्यूब होगी। इन दोनों सुरंगों के बीच लिंक रोड 1200 मीटर लंबी होगी। ये सुरंग arunachal pradesh के लिए तो अहम है ही, साथ ही ये भारतीय सेना के लिए भी बहुत मददगार साबित होगी। इस सुरंग के जरिए चीन की सीमा पर आर्मी मूवमेंट तेज होगा और भारत की ड्रैगन तक पहुंच और भी ज्यादा आसान हो जाएगी। खास बात यह है कि सेला सुरंग चीन की सीमा से सटे tawang को हर मौसम में कनेक्टिविटी दे पाएगा। एलएसी के पास होने की वजह से सेला सुरंग भारतीय सेना के लिए रणनीतिक रूप से मददगार साबित होगी। ये सुरंग tawang को arunachal pradesh के उन हिस्सों से जोड़ती है जो अक्सर बर्फबारी या भूस्खलन की वजह से बंद हो जाते थे। वहीं अब इसके बनने के बाद tawang जिले तक पहुंच बनी रहेगी। देखा जाए तो ये सुरंग भारत के लिए रणनीतिक तौर पर काफी मददगार साबित होगी। अब यकीनन इस सुरंग के कारण हमारे पड़ोसी देश चीन में जरूर खलबली मच रही होगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और जानकारियों के लिए देखते रहिए NewsroomPost.